दोस्तों इन दिनों दर्शिकों के बीच बॉलिवुड से भी जादा टॉलिवुड फिल्मों का क्रेज दिख रहा है जिसमें सबसे जादा चचित अपकमिंग फिल्म के जीएफ चैप्टर टू बनी है जिसके साथ अब इनेता यश जल्दी बड़े परदे पर नजर आने वा कि आली में इस फिल्म से जोड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है कि यश की इस अपकमिंग फिल्म में बॉलिवुड की मिशूर डानसर नोरा फतही का आइटम डानस होने वाला है जी हाँ दोस्तों सही सुना आपने नोरा इस फिल्म में आइटम डानस करने जा रही है वो भी पेहद ही पॉपिलर सॉंग खतूबा पर तो इसलिए आज के मारे इस वीडियो में हम आपको KGF चैप्टर 2 में नोरा फतेही के होने वाले आइटम डांस के बारे में ही बताने वाले हैं कि कैसा होगा वो गाना गाने में नोरा का लुक कैसा होगा और ये गाना कब तक अगर आप इस आइटम सॉंग से जुड़ी इन सबी बातों को जाना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के एंटक बनी रहें साथ ही यश और नोरा के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले हैं पेमस फिल्म डिरेक्टर प्रशांथ नील के डिरेक्शन में बन रही फिल्म केजिएफ चैफ्टर टू में हमें अभिनेता यश और संजधत के साथ साथ रवीना टंडन और राम चंदर राजू जैसे कई और भी कराकार देखने को मिलने वाले हैं जिसके लिए दर्शुकों के बीच अभी से ही काफी जादा एकसाइटमेंट है और अब फैंस का ये उतसा और बढ़ गया है जबसे फिल्म मेकर्स की तरफ से ये खबर आई है कि इस फिल्म में बॉलिट की मशूर डांसर नोरा फतेही का आईटम डांस होने वाला है जो पह की हिट फिल्म अली बाबा चालिस शूर का जिसमें हमें आशा भूसले की रुहाने आवाज के साथ साथ जीनत अमान के जबदस डांस मूव देखने को मिले थे और इसी पॉपलर सौंग को अब नोरा के आईटम सौंग के लिए री क्रेट किया जा रहा है खबरे हैं कि इस गाने के री क्रेट वर्जन पर नोरा अपने सिजलिंग डांस का जर्बा भी केरने वाली है जो अपने सिजलिंग डांस से इस गाने को सूपर हिट बनाती नजर आएंगी लेकिन जहां अस्ती के दशक में इस गाने में जीनतमान रेड कलर की अफगानी ड्रस के साथ डांस क आई है कि ये गाना हमें कब तक देखने को मिलेगा पर खबरे हैं कि ये गाना हमें जल्द ही फिल्म की रिलीजिंग से कुछ दिनों पहले ही देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों क्या खूबसूरत अदाकारा नोरा फतेही के जीएफ चैप्टर टू के इस एंटेटेनिंग स लॉंग में अपने जबदस डांस मूव से दर्शकों का दल जीतने में काम्याब रहेंगी या रहें आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी और नई अपडेट से जोड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब क करना ना भूलें